हाई वरिवन वेल्कम टू साइन पुटिक दोस्तों करन्ट सिचुएशन देखते हुए अगर हमें कुछ साधारं तकलिप भी होती है तो डॉक्टर को कंसल्ट करने के लिए प्रॉब्लम आ रहे हैं अभी फिलाल लॉकडाउन या और ये करन्ट सिचुएशन के वज़े से बाहर जाके कंसल्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा है तो इसके रिगार्डिंग आप घर बैटे डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं ओनलाइन कंसल्ट कर सकते हैं प्रिस्क्रिप्शन भी ओनलाइन ले सकते हैं और ये पूरा जो है डॉक्टर कंसल्टेशन टोटली फ्री है यह government of India का इस अंजिवनी OPD यह एक scheme है इसके अंदर आप डॉक्टर से concert कर सकते हैं तो इसके लिए एक simple सा procedure है आप online इसे registration कर सकते हैं आपने mobile का यूज करके mobile app के अंदर भी simple registration process होता है यह हम यह आज की वीडियो में देखने हाले हैं तो इसका timing अगर आप देखते हो तो हर एक state का timing यहाँ पर दिया है हर एक state यहाँ पर join हुआ है तो यहाँ पर आप अपना जो भी state है state के इसाब से आप अपना timing OPD का timing देख सकते हो तो यहाँ पर example महाराश्रा का timing timing अगर देखना है तो यह OPD मंडे टू संडे 9 a.m. to 5 p.m. तक यह OPD का timing है लांच टाइम यहाँ पर रही है तो special OPD भी यहाँ पर आप concert कर सकते हैं जैसी अलग-अलग specialized है तो यह भी आप यहाँ पर concert कर सकते हैं तो यह इतने सारे state यहाँ पर state list यहाँ पर दिया है तो इसका जो procedure है उसका procedure के अंदर registration and token generation यह simple यह file step है इसके अंदर अपला अब का mobile number register करना होगा उसके ओपर OTP आता है OTP आने के बाद registration होने के बाद patient की registration form fill up करना है उसके अंदर नाम detail फिल करके token के लिए request करना है देन आपके जो भी health record यह आप upload कर सकते हैं यह पूराना कुछ prescription है या history है तो आप यह upload कर सकते हैं और receive patient idea and token इसके लिए आपको SMS आता है SMS आने के बाद आपको timing मिल जाता है कि आपका concert कब होने वाला है अब यहां पर wait for SMS notification to login आपको SMS के लिए wait करना है जब SMS आता है तो आपको patient ID से login करना है login करने के बाद आप wedding room में चले जाते हुए यह एक option है कि जहां पर आपको wait करना होता है wait करने के बाद कुल देर बाद वहां पर doctor का option display हो जाता है और आप directly video call कर सकते है video call जरिए doctor आपका consult करेगा आपको आप से directly बात करेगे और आपको एक e-prescription doctor आपको उसके तुरूद दे सकते है और वो यह prescription में आप डाउनलोड करके medicine आप ले सकते है तो चलो देखते है डायरेक्ली सीधा mobile के उपर की कैसे इसका procedure है mobile पर अगर आपको e-sanjeevni app डाउनलोड करना है तो play store में जाना होगा play store में जाने के बाद आपको यहाँ पर search करना है e-sanjeevni opd यह एप की link description box media वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो इसे install करना है install होने के बाद इसे open करो यहाँ पर आपको stage दिए verify your mobile number generate token after registration log login upon getting notification waiting for your turn consult doctor and download e-prescription तो यहाँ पर next करते ही आपको यहाँ पर options मिल जाते है patient registration token generate करने के लिए पहले options है यह patient login और patient profile तो first of all the first patient registration करते patient registration और जेनरे token के उपर क्लिक करो यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर state select करो और state select करने के बाद आपको अगर general opd चाहिए तो general opd select कर सकते है और specialty opd अगर चाहिए तो आप दोनों में से कोई भी जो भी option आपको चाहिए वो select कर सकते हैं जब आप general opd select करते हो तो नीचे आपका state का option select करना पड़ेगा और verify mobile for selected state के उपर click करना है यहाँ पर mobile नमबर दालके send OTP करना है OTP दालने के बाद आपको यहाँ पर आपकी detail फिल करना है जो patient है first name, middle name, last name, email address, mobile number तो यहाँ पर आजाता है gender यहाँ से select करना है और आपका age यहाँ से select करना है कि आपका age कितना है यह detail फिल करने के बाद आप next पर click करो नेक्स्ट प्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका state आ जाएगा, बाद में यहाँ पर आपको नीचे district to layट करना होगा, district के बाद आपका city तो यह अपके district के अंदर के cities यहाँ पर आ जाएगे और आपका address यहाँ पर आपको fill करना होगा यह detail fill करने के बाद आपको upload health record यहाँ पर अगर आपके पास कुछ health record है तो आप upload कर सकते हैं तो यह जो format है jpg PDF format में आप दे सकते हो less than 5 MB के अंदर यह file होना चाहिए और 3 file आप इसमें attach कर सकते हैं upload health record के उपर क्लिक करने के बाद आपको अगर आप photo निकालके directly camera on करके photo निकालके दे सकते हैं अगर आपके mobile में already scan है तो select file करके आप upload कर सकते हैं यहाँ पर generate token के उपर आपको क्लिक करना होगा तो your patient ID and token number are sent to your registered mobile number आपके mobile number के ओपर token ID और अपका patient ID आ जाता है तो अभी यह आने के बाद आपको यहाँ पर token patient ID और mobile number दालना है token दालना है और login करना है पेशन लौगिन करने के बाद आप वेटिंग रूम में आ जाते हों यहाँ पर वेटिंग में देखते हों और यहां पर आपका यह डॉक्टर होगी, इनका status waiting में आता है, जब डॉक्टर लॉगिन करते हैं, तो यहां पर डॉक्टर डिस्प्ले हो जाएगी, जब भी डॉक्टर लॉगिन हो जाएगी, तब आपके सामने ऐसा countdown आता है, कि जो यह countdown तक आपको यहां पर call now के उपर click करन है, आप जब call करते हो, तो आपका video camera on हो जाएगा और आप directly डॉक्टर से connect हो जाओगे, इस तरह आप डॉक्टर से communicate कर पाओगे, और आपका communication होने के बाद, आपको डॉक्टर prescription देंगे, और prescription आप download कर सकते हो, इस तरह से आप यह आपका prescription रहेगा, यहां से आप print कर सकते हो यह download करके आप medicine ले सकते हो, तो इस तरह से आप online consultation डॉक्टर से consult करके आप अपना head check up कर सकते हो, इस situation में डॉक्टर का appointment मिलना और बाहर जाना यह थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, तो यह online consultation useful हो सकता है, तो यह video अपने दोस्तों को अपने family के साथ share करो, और यह app download करके जो useful कभी भी useful हो सकता है, आप अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब करो, notification बेल के उपर प्लिक करो, यानि नए वीडियो ऐसी वीडियो आपके notification आते रहेगा, यह वीडियो देखने के लिए आप सब का धन्यवाद, थैंक्यू बरिमाच